इस Medical College में इस Medical College का इतना बुरा हाल है हम कई बार मीडिया में भी दे चुके हैं कि यहां की जो डारेक्टर है वो हेड़कौर्टर पर नहीं रहती है सरकारी गड़ी का दुरूप योग करती है रोज गुरूगराम से रोज की रोज आती जाती है वह हमने स्वास्ते मंत्री को भी चिठी लिकली मुख्यमंत्री को भी लिख लिए उसके कारण यहां पर इतना बुरा हाल है पांच महीने होगया अल्ट्रा साँंड की मशीन तक खराब है रहा है स्टाफ के जो संथाए के श्डूटी कुरसी है शॉपिंग कॉंप्लेक्स नहीं है सॉपिंग बनवाने की बजाए खुलो आने की बजाए उसका बोरेडी उतार दिया तो यहां तो यानि कि एक ताना साही का रवया हम आपको बताने के लिए आए हैं कि लोगों में रोश है आज लोग शान्ती से खड़े हैं जिलकुल शारे यानि कि कोई सोर सराबानी है आम अग्यापन सोपने के लि सुबह यानि की काड़ी लेने जाती है फिर वापीस आती है फिर शाम को फिर लेने जाती है फिर वापीस आके वहां पे खड़ी करते अगले दिन ट्राइवर फिर लेके चले जाता है तो हमारा आप से निवेदन है कि इस विशे में उचित कारवाई करवाई करवाई करवा आज आपने ग्यापन स्वा पाए तैसिलदार साब को क्या मामला था है मैं डाक्टर गुलिशन प्रकास अंबेडगराई डॉक्टर एसोशेशन एवम डॉक्टर अंबेडगर मिशनरीज एंपराई स्टूडेंट एंडपराई पीपल सोसाइटी का परदेश सद्यक्स हूँ आज हमने मेडिकल कालिज के मामले में मानिनिय तैसिलदार साब को ग्यापन सुपा है मैं यह बताना चाहूँगा के इस नू में एक मेडिकल कालिज है जहां पर बहुत ज़्यादा एववस्थाएं फैली हुई है मैं बताना चाहूँगा के नूज लेके जो मानिनिया डिप्टी कमिशनर मोद्य हैं मानिनिया एस्पी मोद्य हैं SDM है ADC है तैसिलदार सतर के जो अधिकारी है वो हेड़क्वाटर नूँ में अपना मेंटेन कर रहे हैं लेकिन साथ लगते जो Medical College है जो सहीद असन खान मेवाती Government Medical College बना हुआ है मेवात में उसकी जो डारेक्टर है वो अपना हेड़क्वाटर छोड़ कर रोज की रोज गुरुगराम से अपडाउन कर रही है अपना हेड़क्वाटर मेंटेन नहीं कर रही है जबकि सरकार की कलियर कट डारेक्शन है कि कोई भी अधीकारी है चाई वो छोटा है चाई बड़ा है वो अपना हेड़क्वाटर अपने पोस्टिंग सतल पर मेंटेन करेगा लेकिन यहां की जो डारेक्टर मोध्या है जो कारियवाएक है क्योंकि सताई डारेक्टर तो इस मेवात को नसीब भी नहीं हुआ पिछले दो साल से जो कारियवाएक डारेक्टर है वो अपने हैड़कॉर्टर पर नहीं रहती है जिसके लिए आज हमने ग्यापन सोप है उनके हेड़क्वाटर पर न रहने से बड़ी बहुत बारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है चार से पाँच महीने से अल्टरा साउंड की मशीन खराब है अभी हमारी एसोसेशन ने शोपिंग कॉंपलेक्स की आवाज उठाई शोपिंग कॉंपलेक्स तो बना नहीं उसका बोर्ड उतार दिया गया स्टूडेंट्स की लिए जो केंटीन बनाई गई है हालात बुरे हैं कुर्सियां टूटी हुई है ठेक्के पर जो करमचारी लगे हुए है उनको वेतन उपलब्द नहीं हो रहा है इसी के साथ जो होस्टल्स में बच्चे रहते हैं उनको बहुत बारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है इन सभी समस्याओं के लिए आज हमने मानिनिये तैसिलदार मोहद्य जी को स्वास्ते मंत्री के नाम ग्यापन सोपा है डाक्टर गुलिशन परकास में एक बहुत बड़ा सवाल है डारेक्टर जो साहिबा है वे सरजरी की सरजन है तो सुना है मरीजों से वे ऑपीडी में बैटरी ऑपरेट भी नहीं करती देखिए एक जो डारेक्टर मोद्या है उनका पूरा टाइम तो आने जाने में ही लग जाता है गुडगामा क्योंगी 10 किलो मिटर तो है नहीं वो यहां से 60 किलो मिटर है डाई सो के करीब गाड़ी रोज की रोज चल रही है तो यह असे में वो क्या देख वो मरीजों को क्या इलाज करेंगी सरकार का नारा है सब का विकास सब के साथ मेवात नहुजिले में ऐसा क्यों हो रहा है मैं बताना चाहूँगा हमारी एसोशेशन इस बारे में माने स्वास्ते मंतरी माने मुख्य मंतरी जी को भी लिखित में लिखित में ग्यापन बेच चुकी है लेकिन आज तक समस्या का समाधान नहीं हुआ है मुझे तो ऐसा लगता है, मारी एसोसेशन को ऐसा लगता है कि मेवात पिछडा हुआ नहीं है, मेवात को पचाडा जा रहा है क्योंकि जब तक ऐसे अधिकारी रहेंगे जो मेडिकल कालिज जितनी बड़ी संस्ता का अधिकारी रोज की रोज डारेक्टर समकस अधिकारी रोज हेड क्वाटर पर नहीं रहकर रोज गुरुगराम से अपडान कर रहा है तो यानि कि उस जिले के क्या हाल हो सकते है अगर हमारी डिमांड अगर आगामी महा में पूरी नहीं होती है तो हमें बहुत बड़े आंदोनन की सुरुवात इस मेवात में कर देंगे और उसके लिए परसासन और चितने भी परसासनी का दिकारी है वो सम जिम्मेवार होंगे क्योंकि हमने हर जंगया पर इनफॉर्म कर दिया है तो डक्सब आज ग्यापन सोफार डक्टर गुलसन परकास के नेतवत में क्या मांग है क्या चाहती है आप लोग देखे आज मेवात के लोगों ने मेवात के बहुत बड़े मुद्दे को उठाया है तैसिलदार जी के माध्यमशे हमने स्वास्त मंतरी जी को ये शिकायत बेजी है कि यहाँ जो पास में स्थित मेडिकल कोलीज है वहाँ पर जो निदेशक है उसने बड़ा ताना साफ पून रविया अपना रखा है वो ना तो अपना हेड़कॉर्टर मैंटेन कर रही है ना जो उस मेडिकल संस्तान को मूलबूच सुईधाय मिलनी चाहिए उनको पूरा कर पा रही है जैसे कि जिले को और अधिकार है वो अपने हेड़कॉर्टर को मैंटेन करते है और जो सुईधाय लोगों के लिए होनी चाहिए वो होनी चाहिए लेकिन एक निदेशक के मादम से इस परकार का तानसा रवईया इस मेवात अक्षेतर के गरीब लोगों को मैं इसी दे तोर पे कहड़ा चाहूँगा कि ये उत्पीडन की ओर ले जा रहा है जो उनकी जरूरते हैं वो पूरी नहीं हो रही है जिसके काड़ आम जन परेसान है आज हमने ग्यापन सोब कर ये चेता दिया है परसासन को कि इसको हलके में ना ले अगर इसके ओपर कोई कारवाई नहीं होती है तो एक बड़े अंदोलों का सामना मेवात के लोग मेवात क कि जनता सरकार के सामने खड़ा करेंगे यह ऐसा तो नहीं सरकार की साजबास से रवाई दिखा रही है नहीं देखो हम ऐसा नहीं कह सकते कि इसमें सरकार की कोई हिस्यदारी है सरकार का काम था निदेशक लगाना हम यहाँ बात यह भी कहना चाहेंगे हैं स्थाई निदेश की निउक्त की जाए जिससे मेवात के लोगों को सही रूप में मेडिकल की सेवाई मिल सके क्योंगि यहां गरीब लोग है मुल्बू सुधाय नहीं है प्राइवेट होस्टल इतने नहीं है जिससे कि उन शिवाओं को प्राप्त कर सके जैसा कि डाक साब ने सभी डिमांड सापको बताई है अमने लिखित में लिए